नमस्कार दोस्तों, गाड़ी लेने का अगर आप 2024 में प्लान कर रहे हो ना तो थोड़ा सा रुक जाइए, क्योंकि ना आपको बहुत से बेहतरीन से बेहतरीन ऑप्शंस Upcoming Cars में देखने को मिल जाएंगे November December में 2024 में ही यार। आज की इस वीडियो में ना कुछ ऐसी गाड़ियां बताने जा रहा हूँ जो 2024 में November December में अनवेल हो जाएगी और मे भी हो सकता है इस गाड़ी का प्रोडक्शन वगैरह आपको मिलना भी स्टार्ट हो जाए। तो ना एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पहली पोजीशन पे मारुति सुजुकी डिजायर 2024 है। देखो यार, इस गाड़ी की ना बहुत ज़्यादा न्यूज़ेस सुनने को मिल रही है कि ये 2024 में लॉन्च हो जाएगी और बहुत फेक फेक न्यूज़ेस भी आ रहे हैं कि इसमें ये मिल जाएगा, वो फीचर्स मिल जाएगा, मतलब चालीस पचास लाख की गाड़ियों में जो फीचर्स देखने को मिल जाता है। पर रियलिटी में ये गाड़ी अभी जो 2024 की स्विफ्ट आई है ना, सेम सिमिलर वैसी होने वाली है। हाँ, इंटीरियर में कुछ कुछ चीज़ें चेंज कर दी जाएगी, मे भी हो सकता है सनरूफ आ जाए, 360 डिग्री कैमरास वगैरह आ जाए, हेडसअप डिस्प्ले वगैरह आ जाए, ये चीज़ कर सकती है क्योंकि मारुति ये सब चीज़ें कर रही है नेक्सा में की गाड़ियों में, तो ये चीज़ देखने को मिल जाएगा। 1.2 लीटर का इंजन जेड सीरीज़ का 3 सिलेंडर, जिसकी पावर प्रोड्यूसिंग 80 bhp और 112 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क पेट्रोल में आ जाएगा। सीएनजी में ये गाड़ी भयानक माइलेज देगी आपको, 30 टू 33 तक आराम से किलोमीटर केजी देखने को मिल जाएगा। और वहीं इसकी पावर प्रोड्यूसिंग की बात करूँ ना तो 69 bhp और 102 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देखने को मिल जाएगा। 7 से 10 लाख रुपए के बीच में ये गाड़ी आ जाएगी। अब मैं आपको इसका फाइनल चीज़ बता दूँ कि ये गाड़ी अनवेल्ड कब होगी, तो November मिड से लेके December के फर्स्ट वीक में ना इस गाड़ी का टीजर वगैरह लॉन्च हो जाएगा। प्लस ना ये गाड़ी की प्रोडक्शन तो आपको 2025 में पक्का देखने को मिल जाएगी, पर मे भी हो सकता है आपको 2024 के December से ही गाड़ी मिलना स्टार्ट हो जाए, क्योंकि प्रोडक्शन मारुति सुजुकी अच्छी खासी कर देती है अपनी गाड़ियों में। अब 2024 में एक और न्यूज़ आ रही है, किया की क्लाविस लॉन्च होने वाली है। और ये गाड़ी ना यार ट्रस्ट मी, जो सोनेट आती थी ना एंट्री लेवल मिलने वाली है, मतलब सोनेट से भी सस्ती दामों पे ये गाड़ी मिल जाएगी। 6 से 10 लाख रुपए इस गाड़ी की एक्स शोरूम प्राइस होने वाली है लगभग। उसमें ना आपको भयानक इंजन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन, 1.5 लीटर का डीजल इंजन और 1 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, जिसकी पावर प्रोड्यूसिंग 118 bhp और 172 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क है। और यार ये गाड़ी ना 1.5 लीटर के डीजल इंजन में लगभग 114 bhp और 250 न्यूटन मीटर्स की टॉर्क को प्रोड्यूस कर सकती है। मतलब मैसिव सा दाम वही 6 से 10 लाख रुपए। फीचर्स नो डाउट किया अपनी गाड़ियों में हर एक फीचर्स देखने को दे देती है। लगभग आपको ऊपर सनरूफ देखने को मिल जाएगा, बाकी हेड्स अप डिस्प्ले वगैरह, H T, H T X, H T X plus, H T K plus, यही सब वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। लेकिन यार ये टॉप कॉम्पिटिट करेगी एक्स्टर से, फिर पंच से, ये सब ना कॉम्पिटिटर रहेगी किया की क्लाविस की। अभी हाल फ़िलहाल में इस गाड़ी की कुछ रोड टेस्टिंग वगैरह की जा रही है, लगभग रोड्स वगैरह में दिख रही है ये गाड़ी। फीचर्स वाइज नो डाउट बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, टच स्क्रीन वगैरह, फिर जो डायमंड कट अलॉय व्हील्स है किया की बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है देखने में, और ना एक फ्यूचरिस्टिक कार देखने को मिलेगा आपको। तीसरी गाड़ी ना होंडा की होने वाली है, होंडा अमेज 2024 फेसलिफ्ट। यार ये गाड़ी की भी ना बहुत ज़्यादा न्यूज़ मार्केट में फैल रही है कि ये गाड़ी ऐसी दिखेगी वैसी दिखेगी। 2024 में ना इस गाड़ी की फेसलिफ्ट आ जाएगी, लगभग नवंबर फर्स्ट वीक से लेके नवंबर मिड तक ना इस गाड़ी की टीजर को लॉन्च कर दिया जाएगा। देखो यार होंडा ना एक ऐसी ब्रांड है जो कि बहुत सालों से टिकते हुए अभी तक आ रही है और इसको बचाने वाला सिर्फ होंडा सिटी है। अभी ना होंडा ने एविड को लॉन्च कर कर थोड़ा मार्केट में और प्लेस को बढ़ा दिया, तब इस कारण से ना होंडा ये भी सोच रही है कि अपनी जो अमेज है एंट्री लेवल सेडान जिसकी जो प्रीमियमनेस है ना वो टॉप नॉच क्वालिटी की। ये गाड़ी में आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता था और अब ना इस गाड़ी में आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन तो मिलेगा, साथ ही साथ सीएनजी भी गाड़ी में आ रही है। तो इस कारण से इसकी जो कॉम्पिटिटर है ना डिज़ायर या फिर ऑरा, उसमें सीएनजी देखने को मिलता था तो कस्टमर उसके पीछे जाते थे ज़्यादा, क्योंकि उसमें माइलेज वगैरह भी और कैप्स वगैरह में भी चलती थी। पर ये गाड़ी जब सीएनजी में लॉन्च होगी ना, इसमें भी आपको अच्छा खासा माइलेज देखने को मिल जाएगा, लगभग 25 किलोमीटर केजी तो आराम से सीएनजी में ये माइलेज क्लेम कर देगी। बाकी इसकी अगर मैं फीचर्स वगैरह की बात करता हूँ, पर सनरूफ, एंड्रॉयड ऑटो, फुल कार प्ले देखने को मिल जाएगा और बहुत ही बढ़िया सा लेदर आर्ट की फिनिशिंग देखने को मिलेगी इसकी वी एक्स वेरिएंट में, इलाइट वेरिएंट में। तो बढ़िया सा ना एक कॉम्फर्टनेस देखने को मिल जाएगा इस गाड़ी में। प्लस यार तो कलर्स वगैरह चेंज हो सकते हैं, डायमंड कट अलॉय व्हील्स वगैरह चेंज हो जाएंगे। और वहीं टायर साइज़ की बात करूँ ना तो थोड़ा एक इंची बढ़ा दिया जा सकता है, जिससे लुक ना बहुत अच्छी आएगी। इसमें बहुत अच्छा आपको बूट स्पेस भी देखने को मिल जाता है, साढ़े चार सौ लीटर से ऊपर ही आपको अप्रॉक्सीमेटली बूट स्पेस भी देखने को मिल जाता है। इंजन वाइज बहुत बढ़िया गाड़ी है यार, लगभग नवंबर से दिसंबर के बीच में ये गाड़ी आपको मिल जाएगी। दोस्तों चौथी गाड़ी ना सिट्रोन सी थ्री फेसलिफ्ट 2024 होने वाली है। अब ये गाड़ी देखो यार, बहुत लोग नहीं जानते कि सिट्रोन नाम से भी कोई एक ब्रांड है और सी थ्री नाम से भी कोई गाड़ी है, पर जो लोग चलाते हैं ठीक ठाक, जिनको एक नई गाड़ी चाहिए, नई ब्रांड की गाड़ी चाहिए, नया फीचर्स चाहिए, अलग मतलब आपको फंक्शंस चाहिए, तो बढ़िया चीज़ है ये गाड़ी, ख़राब भी नहीं बोल सकते हम इसे। लेकिन रिस्पॉन्स थोड़ा कस्टमर से कम आता है तो कम बिकती है। पर सी थ्री नाम है ना, तो कंपनी ने क्या किया, 2024 सिट्रॉन सी थ्री को लॉन्च करने जा रही है। ये गाड़ी ना आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन नॉर्मल में भी देखने को मिलेगा और टर्बो में भी देखने को मिलेगा, जिसकी पावर प्रोड्यूसिंग 81 bhp और 115 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क आ जाएगा नॉर्मल में। वहीं अगर आप इसके टर्बो वेरिएंट लेते हो तो 109 bhp plus 119 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क, मतलब मैसिव सा टॉर्क देखने को मिल जाएगा, अच्छा खासा इनिशियल गाड़ी का होगा। पर प्राइस है ना थोड़ी महंगी पड़ जाती है ये गाड़ी, नाइन लाख रुपीज़ से एस्टिमेटेड प्राइस है, फिफ्टीन लाख रुपीज़ तक टॉप एंड वेरिएंट की प्राइस पड़ सकती है। अब ना इसमें फाइव स्पीड का ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड का ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक मैनुअल दोनों देखने को मिल जाएगा। सीएनजी वगैरह नहीं आती है यार, पेट्रोल ही मिल जाएगा इंजन में।